क्या bigg boss को अब नहीं रही है shiv thakare से कोई उम्मीद? इसीलिए प्रियंका को वो आगे करते नजर आ रहे हैं। चलिए दोस्तों, इस पर बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों, अब तक हम घर में देख रहे थे कि कन्फेशन रूम में दो लोगों को बुलाया जाता था। पहले तो सिर्फ निमृत को ही बुलाया जाता था, उसके बाद धीरे धीरे थोड़ा सा स्टार्ट हुआ, तब शिव को भी बुलाना शुरू किया। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि अब प्रियंका को कन्फेशन रूम में बुलाया जा रहा है। और कल तो bigg boss ने प्रियंका को साफ ही कह दिया कि जाओ भिड़ो, साइलेंट प्रोटेस्ट मत करना, हम देखेंगे तुम क्या करती हो, है ना। प्रियंका अपनी अदालत में इस चीज का फैसला कैसे करती है, जो चीजें शालीन ने की है, जो चीजें जो दोगलापंथी वो कर रहा था। तो दोस्तों, यहाँ पर चीज ये भी है कि पहले शिव को या फिर मंडली को बुलाया जाता था, तो क्या bigg boss को शिव से या फिर मंडली से कोई उम्मीदें नहीं बची है? क्या उन्होंने bigg boss के हिंट्स नहीं पकड़े, इसलिए bigg boss ने भी अब सरेंडर कर दिया है कि भैया तुमसे ना हो पाएगा। कल भी हमने एक चीज देखी कि जब तक तो शालीन जो है अंदर थे, एक्टिविटी रूम में थे, वहां पर उनकी वार्तालाप चल रही थी, जो भी बहस चल रही थी, तब तक शिव बाहर बहुत बोल रहे थे चिकन को लेके, बहुत सारे मतलब उनकी डाइट को लेके, है ना, कि वो गलत कर रहा है। लेकिन जैसे ही जैसे ही शालीन बाहर आए, उसके बाद शिव बिल्कुल चुप हो गए। शिव जो है अपने काम में लगे, राशन इकट्ठा करने में लगे। उन्होंने एक बार पूछा भी नहीं उसको, ना कोई यहाँ पे आ, सवाल उठाने की कोशिश की, ना उनको एक बार टोकने की भी कोशिश की। तो ऐसा लगता है कि शिव चाहते ही नहीं है कि वो किसी से भिड़े, है ना। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं वही चीजें हैं जो शिव का गेम खराब कर रही है, और शायद वही चीजें हैं जिनसे bigg boss भी इरिटेट हो चुके हैं, इसलिए उन्होंने अपना रुख जो है प्रियंका की तरफ मोड़ दिया है। आप सभी को क्या है कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।